नमस्कार, बिहार योद्धा पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग शुरू करेंगे 5 जुलाई 2021 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर, जो कि आपके सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का सेशन में क्वेश्चन ऑफ द डे था कि दुनिया का एकमात्र संस्कृत समाचार पत्र सुधर्मा, यानी कि ये भी याद रखना होगा आपको कि दुनिया का एकमात्र संस्कृत दैनिक समाचार पत्र का नाम क्या था, यह सुधर्मा था। और इसका संपादक कौन थे, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, के वी संपत कुमार। यहाँ के पी को सुधार लीजिएगा, के वी संपत कुमार हो जाएंगे, के वी संपत कुमार जो कि इसका संपादक थे। अगला सवाल है आज का पहला सवाल कि राष्ट्रीय जनता दल 5 जुलाई को अपना 25वां स्थापना दिवस मनाएगा, इसकी स्थापना कब हुआ था? देखिए, राष्ट्रीय जनता दल जिसका जो उस समय जो गठन किए थे लालू प्रसाद यादव जी के नेतृत्व में किया गया था और इसकी स्थापना हुआ था 5 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को। और इसका चुनाव चिन्ह क्या है? लालटेन है जी, लालटेन है। बिहार में इसका एक अलग ही जनाधार है, बहुत ही पॉपुलर पार्टी है बिहार का जिसका नाम है राजद, राष्ट्रीय जनता दल। और बात किया जाए कि इसकी किमी जयंती मनाया गया तो इनका 25वां जयंती मनाया गया। और 25वें जयंती को कहीं कहीं आपको देख लिखने के लिए मिलेगा रजत जयंती देखने को मिलेगा। रजत जयंती को बोला जाता है सिल्वर जयंती। अगर मान लीजिए किसी का 25वां जयंती हो रहा है ना तो उसको रजत बोलेंगे। यही पचासवां पचासवां अगर स्थापना दिवस या जयंती मनाएगा तो उसको बोला जाता है पचासवां को स्वर्ण जयंती, स्वर्ण जयंती। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना, 25वां बोलेगा तो रजत और अगर 50वां बोलेगा तो स्वर्ण जयंती होगा। चलिए दूसरा नंबर सवाल है कि टोक्यो पैरालंपिक खेलों के लिए भारतीय दल का ध्वजावाहक किसे चुना गया है? देखिए, पैरालंपिक का मतलब क्या होता है? पैरालंपिक का मतलब दिव्यांग खेलों में बात हो रहा है। और ये कब से शुरू होगा? 24 अगस्त से शुरू होगा, 24 अगस्त से शुरू होगा। और इसका ध्वजावाहक किसे चुना गया है? तो सही आंसर मरियप्पन थंगावेलु हो जाएगा, मरियप्पन थंगावेलु। और मरियप्पन थंगावेलु जी की बात किया जाए तो ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं और ये हाई जंप से संबंधित हैं, ये हाई जंप से संबंधित हैं। और मरियप्पन थंगावेलु इन्होंने ही रियो डी जेनेरियो जो ब्राजील में 2016 के ओलंपिक खेल हुआ था, पैरालंपिक खेल में स्वर्ण पदक जीते थे। यानी कहने का मतलब ध्यान से समझिएगा कि स्वर्ण पदक जीते थे कब? 2016 के जो रियो डी जेनेरियो ब्राजील में पैरालंपिक खेल हुआ था उसमें। अब बात किया जाए कि देखिए दो होता है, एक पैरालंपिक खेल होता है और एक और होता है नॉर्मल खेल, नॉर्मल ओलंपिक खेल जो होता है। अगर बात किया जाए नॉर्मल ओलंपिक खेल के बारे में कि इसका जो शुभंकर है यह क्या है, तो मिराई टोवा, मिराई टोवा जो कि नॉर्मल खेलों के लिए शुभंकर होगा मिराई टोवा। अगर यही बोल दे कि पैरालंपिक खेलों के लिए जो अभी शुभंकर है उसका नाम क्या है, तो सोमेटी, सोमेटी जो कि शुभंकर है किसका? पैरालंपिक खेलों के लिए। अगर नॉर्मल खेलों की बात किया जाए तो मिराई टोवा हो जाएगा। अगला सवाल है 3 नंबर, राज कौशल जिनका हाल ही में निधन हो गया, यह किस क्षेत्र से संबंधित हैं? ये फिल्म निर्माता थे, ये फिल्म निर्माता थे, इनका निधन हो गया। ये मंदिरा बेदी जो कि मशहूर अभिनेत्री है, उन्हीं का पति थे, इनका निधन हो गया है। और इनका एक फिल्म था जी, राज कौशल जी का एक फिल्म था जिसका नाम था my brother Nikhil, जो कि एड्स मरीजों पर आधारित था। अगला सवाल है 4 नंबर, भारत में यूएस चार्ज डी अफेयर के रूप में किसे चुना गया है? यानी कि ये भारत में है, अमेरिके के हैं और भारत में है, एक तरह से राजदूत बोल सकते हैं इसको, ये भारतीय मूल के हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अतुल केशव, अतुल केशव इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है 5 नंबर, वाईएसआर बीमा योजना किस राज्य सरकार की योजना है? जैसे ही वाईएसआर लगा रहे तो आपका मार्क करना है, वाईएसआर से सीधे जाना है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश इसका सही आंसर होगा। और इसका शुरुआत वहां के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने किया था। और इसमें है क्या, ये योजना में है क्या, तो आप लोग समझिए। अगर किसी का उम्र अगर 18 से लेकर 50 साल तक का है, अगर उसकी मृत्यु प्राकृतिक रूप से, जैसे कोई दुर्घटना में नहीं, कोई बीमारी से नहीं, अगर प्राकृतिक रूप से होता है तो उस परिवार को 1 लाख रुपया दिया जाएगा सरकार के द्वारा। क्या है कि 18 से 50 साल की अगर उम्र है और इसकी मौत प्राकृतिक रूप से होता है, यानी कि बिना किसी दुर्घटना के, ना उसको बीमारी हुआ हो, तो उसे परिवार को 1 लाख रुपया दिया जाएगा। यही अगर किसी का उम्र 18 से 70 साल है, अगर इसका निधन हो जाता है वो भी दुर्घटना में, दुर्घटना में उसकी मौत हो जाता है, तो आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा 5 लाख रुपया दिया जाएगा। 5 लाख रुपया भी दिया जाता है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश में आप लोग कुछ योजना याद रखिए, जैसे ईबीसी, ईबीसी नेस्तम योजना, ईबीसी नेस्तम योजना आंध्र प्रदेश से संबंधित है। साल्ट योजना आंध्र प्रदेश से संबंधित है। इसके अलावा आरोग्य श्री योजना, आरोग्य श्री योजना जो कि आंध्र प्रदेश से संबंधित है। ये सब योजनाओं के बारे जो कि आपको आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगा। 6 नंबर प्रश्न है, SBI State Bank of India ने 1 जुलाई 2021 को अपना कितनावा स्थापना दिवस मनाया? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि 2021 में बात किया जाए तो ये 66वां स्थापना दिवस मनाया। अब देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में आपको बता दूं कि इससे 2-3 सवाल कैसे बनेगा। पहला तो पूछेगा कि इसका स्थापना कब हुआ था, तो एक जुलाई, 1 जुलाई 1955 को हुआ था। और पहले इसका नाम क्या था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। क्या नाम था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और बाद में इसका नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया। भारत का देखा जाए तो सबसे पुराना बैंक है और इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा, मुंबई में इसको हेडक्वार्टर। और वर्तमान में एसबीआई के अगर पूछ दे कि चेयरमैन कौन है तो दिनेश कुमार खारा, दिनेश कुमार खारा जी, जो कि वर्तमान में एसबीआई के चेयरमैन हैं यानी अध्यक्ष हैं। अगला सवाल है 7 नंबर, अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? देखिए अमेरिका भी ऐसा नहीं है कि अमेरिका भी पहले किसके अधीन था? ब्रिटेन। ब्रिटेन से यह स्वतंत्र हुआ था 1776 ईस्वी में और चार जुलाई को, 4 जुलाई को इसका स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। सवाल पूछेगा कि बताइए कि 2021 में अमेरिका की आज़ादी की कितनीवीं वर्षगांठ मनाई गई? तो 245वीं वर्षगांठ मनाया गया। किसका? अमेरिका की आज़ादी का। अगर पूछे कि अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन थे तो इसका सही आंसर क्या चला जाएगा? George Washington. George Washington, इन्हीं के नाम पर अमेरिका की राजधानी जो है ना, इन्हीं के नाम पर रखा गया है, अमेरिका के पहले राष्ट्रपति जॉर्ज वाशिंगटन। क्लियर है यहाँ तक? चलिए देखते हैं 8 नंबर सवाल। 8 नंबर में बोल रहा है वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा रहा? ये बोल रहा है ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में। तो अगर भारत के स्थान बोले तो इसका सही आंसर 10वां हो जाएगा। भारत का स्थान 10वां रहा। अब सवाल आता है कि इसको प्रस्तुत कौन करता है? इसको प्रस्तुत करता है आईटीयू के द्वारा। आईटीयू का मतलब क्या होता है? अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार दूरसंचार संघ के द्वारा इसको प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि प्रकाशित किया जाता है। किसके द्वारा? अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ। अगर इसका हेडक्वार्टर पूछ दें तो इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में हो जाएगा। अगर इसमें पूछे कि वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक में नंबर 1 कौन रहा? नंबर 1 अमेरिका रहा और नंबर 2 पे दो देश रहे। नंबर 2 की अगर बात किया जाए तो दो देश रहे, कौन कौन रहे? एक यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा और एक हो जाएगा सऊदी अरब। सऊदी अरब। तो देखिए केवल और केवल आप लोग भारत के जो स्थान है और पहला स्थान दो याद रखिए, इससे ज़्यादा सवाल नहीं पूछेगा इससे। अगला सवाल है 9 नंबर, ऑल इंडिया रेडियो के महानिदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? ऑल इंडिया रेडियो की अगर बात किया जाए तो ये किसके अधीन आता है? सूचना प्रसारण मंत्रालय के अधीन आता है। सूचना प्रसारण मंत्रालय के अधीन आता है और इसका सही आंसर क्या चला जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एन वेणुधर रेड्डी, जो कि आईएएस अधिकारी कौन से बैच के हैं? तो 1988 के, 1988 बैच के आईएएस अधिकारी है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा, इनको महानिदेशक बनाया गया है ऑल इंडिया रेडियो का। चलिए देखते हैं अगला सवाल, दुनिया का तीसरा और देश का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम। देखिए देश का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम है और अगर पहला पूछ दे कि देश का पहला सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ है तो अहमदाबाद में है। अहमदाबाद में शुरुआत में अगर इसका नाम की बात किया जाए तो मोटेरा स्टेडियम रखा गया था और बाद में इसका नाम पलट के क्या कर दिया गया? नरेंद्र मोदी स्टेडियम, नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया।
और यहाँ पे सवाल बोल रहा है दुनिया का तीसरा और देश का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर में बनेगा। और इसकी जयपुर को क्या बोला जाता है? Pink city of India, pink city of India. और यहीं पे आपको राजस्थान में ही आपको जोधपुर मिलेगा। जोधपुर को क्या बोला जाता है? इसको गोल्डन सिटी ऑफ इंडिया बोला जाता है, गोल्डन सिटी ऑफ इंडिया बोला जाता है, गोल्डन सिटी ऑफ इंडिया। यहाँ तक क्लियर है। अब बात किया जाए कि ये जो देश का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम बनेगा जयपुर में, इसकी क्षमता कितना रहेगा? तो पचहत्तर हजार दर्शक इसमें बैठ सकते हैं, पचहत्तर हजार दर्शक इसमें बैठ सकते हैं। ये था दस सवाल। कहीं पे आप लोगों को दिक्कत होता है तो कमेंट करिए, वहाँ पे आपके सभी प्रश्नों का जवाब मिल जाएगा। चलिए देखते हैं, जैसा कि सेशन हम लोग समाप्ति की ओर बढ़ते हैं तो क्विज करते हैं। क्विज जो कि आगामी छः महीना के जो अंदर में जो भी एग्जाम होंगे उसमें बहुत कारगर साबित होगा। देखिए पहला सवाल है क्विज का, माइकल सोमेरे, इनका हाल ही में निधन हो गया, यह किस देश के पहले प्रधानमंत्री थे? तो पहले प्रधानमंत्री कहाँ के थे? Papua New Guinea. ये सब सवाल गोल्डन सवाल है, आपके सभी एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। विश्व एनजीओ दिवस हर साल कब मनाया जाता है? यहाँ पे एनजीओ की बात हो रहा है तो विश्व एनजीओ दिवस हर साल 27 फरवरी को मनाया जाता है। 1000 मेगावाट की नवेली थर्मल पावर परियोजना का उद्घाटन तमिलनाडु में किसने किया? पहली बात तो याद रखना है, ये भी सवाल पूछेगा कि नवेली थर्मल पावर परियोजना कौन से राज्य से संबंधित है, तो तमिलनाडु। और इसकी अगर बोल दे कि इसको उद्घाटन किनके द्वारा किया गया, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। यूसुफ पठान ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है, वह कौन से राज्य से हैं, यानी कि ये कौन से राज्य से संबंधित है, तो इसका सही आंसर गुजरात हो जाएगा। कभी कभी ये भी देगा सवाल कि यूसुफ पठान का संबंध किस खेल से है, तो क्रिकेट हो जाएगा। कौन सा देश अपना पारंपरिक लालटेन त्यौहार मनाया? पारंपरिक लालटेन त्यौहार की अगर बात किया जाए तो चीन ने मनाया, चीन इसका सही आंसर जाएगा। चलिए देखते हैं छह नंबर सवाल क्विज का, हैशटैग मी टू पुस्तक के लेखक कौन है? हैशटैग मी टू पुस्तक के अगर लेखक की बात किया जाए तो इसका सही आंसर करण पुरी चला जाएगा। अगला सवाल है, कौन से राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान योजना शुरू किया है? कौन सा राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान योजना शुरू किया है? तो इसका सही आंसर हरियाणा हो जाएगा। अगला सवाल है, भारत में एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसको बोलते हैं, गेम चेंजर्स कार्यक्रम कौन सा संगठन ने शुरू किया था? तो इसका सही आंसर नैसकॉम हो जाएगा, नैसकॉम इसका सही आंसर। किस राज्य में मां बमलेश्वरी देवी मंदिर विकास परियोजना का आधारशिला रखा गया है? कौन सा राज्य है जहां पे मां बमलेश्वरी देवी मंदिर विकास परियोजना की आधारशिला रखा गया है? तो इसका सही आंसर छत्तीसगढ़ हो जाएगा, छत्तीसगढ़ इसका सही आंसर।
भारत सरकार ने लाल चावल को कहाँ भेजा है? अमेरिका को भेजा है। तो लाल चावल किस राज्य में उगाया जाता है? लाल चावल को असम में उगाया जाता है। यहाँ तक किन्हीं को कोई दिक्कत? चलिए ये था आज का सेशन। सेशन कैसा लगता है अपनी राय को क्या करना है, कमेंट बॉक्स में देना है। जितना ज़्यादा कमेंट हो सके वहाँ पे करना है। और ये है question of the day. Question of the day का आंसर ज़्यादा से ज़्यादा लोग करने का प्रयास करिए। क्वेश्चन ऑफ द डे है, टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली महिला तैराक कौन बनी है? ये पहली महिला तैराक बनी है। तो इसका सही आंसर जो लगता है उसका आंसर करना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। और आपको जाने से पहले बता दूं कि इस लेक्चर का अगर पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर किसी भी तरह का क्वेरी हो, अगर आपको पीडीएफ से संबंधित कोई जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे आप लोग व्हाट्सएप करिए, वहां से आपके सभी समस्याओं को सॉल्व कर दिया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग देखते रहिए बिहारी योद्धा।